हेलो फ्रेंड्स, gardening recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फ्रेंड्स rose plant के caring टिप्स या कौन सा भी केयर के बारे में आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स आज पूरा हम rose plant के बारे में आप हम पूरी जानकारी लेंगे फ्रेंड्स। तो फिर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए और मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। और आपके कोई रिश्तेदारों को वगैरह rose plant की जानकारी वगैरह चाहिए तो आप शेयर कीजिए फ्रेंड्स ज़रूर, बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। और लाइक प्लीज़ कीजिए फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको फर्स्ट caring टिप बताता हूँ कि रोज़ को अब फुल डे की धूप में रखिए, हमेशा फुल धूप में रखिए। विंटर सीज़न में, समर सीज़न में फुल धूप में रखिए इस। और मिट्टी हमेशा गीली रहनी चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, अब मेरे इस प्लांट की मिट्टी कितनी गीली है। ऐसे प्लांट की मिट्टी हमेशा गीली रहनी चाहिए। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आपको मिट्टी गीली रखनी चाहिए और फुल धूप में रखना होगा, ये आपको बता दिया मैंने। और इसको पूरे दिन में दो बार आप पानी दीजिए, सुबह एक बार थोड़ा सा दीजिए, शाम को एक बार थोड़ा पानी दीजिए। मतलब मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए। मिट्टी जब सूख जाएगी तो प्लांट भी अपना ग्रोथ रोक देगा। मेरा प्लांट है फ्रेंड्स, मेरा प्लांट देखिए कितना अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रहा है। है देखिए फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा लाल लाल लीव्स है, देखिए बर्ड्स भी आपको दिख रहे होंगे। बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर, ये देखिए, और ये देखिए, और ये तो फ्रेंड्स बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रहा है। देखिए दिख रहा होगा आपको, बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रहा है फ्रेंड। इसका एक ही कारण है फ्रेंड्स, इसको फुल धूप में रखिए, ये बहुत अच्छी होगा। और आपको इसको फर्टिलाइज़र वगैरह मैं आपको सब बता दूंगा। और एक मैंने आपको बता दिया कि इसको हमेशा मिट्टी इसकी गीली रखनी है। और आप इसको फर्टिलाइज़र कौन सा भी डाल सकते हैं, केमिकल फर्टिलाइज़र भी आप डाल सकते हैं, लेकिन लिमिट से डालिए। बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र डालोगे तो लीव्स जलने शुरू हो जाएंगे। ये देखिए लीव्स जलेंगे और ख़राब ही हो जाएंगे। और जब भी इसको आप फर्टिलाइज़र फर्टिलाइज़र देना चाहोगे ना तो आप थोड़ा सा कम ही दीजिए कौन सा भी फर्टिलाइज़र, मतलब वर्मी कंपोस्ट वगैरह आप दे सकते हैं, चलेगा। लेकिन या गोबर की खाद भी दे सकते हैं, चलेगा। मैं तो इसको बार बार गोबर की खाद देता हूँ पंद्रह दिन में एक बार, और हमें कभी कभी वर्मी कंपोस्ट भी दे देता हूँ। और आप ज़्यादा फूल होने चाहिए, ज़्यादा बर्ड्स भी वगैरह आने चाहिए ना, तो आप इसको बनाना पील फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। टी टी पाउडर जो आप घर में टी बना के पाउडर वेस्ट होता है ना, उसको आप सुखाकर इस rose plant में डाल सकते हैं। उससे क्या होता है कि फ्रेंड्स मिट्टी एसिडिक बन जाती है और rose plant को एसिडिक मिट्टी बहुत पसंद होता है फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने आज सुबह ही गुड़ाई कर दी थी, ये देखिए आज सुबह ही मैंने गुड़ाई कर दी थी, क्योंकि आज मैं अभी या कल या एक दो तीन दिन बाद में टी पाउडर का कंपोस्ट डालने वाला हूँ।
वैसे आप हफ्ते में एक बार या पंद्रह दिन में दो बार, पंद्रह दिन में एक बार आप कभी भी ऐसे डाल सकते हैं टी पाउडर कंपोस्ट। और बनाना पील फर्टिलाइज़र भी वैसे ही फ्रेंड्स, मंथली दो बार, महीने में दो बार आप डालिएगा। आपको केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह आप डीएपी डाल सकते हैं, एनपीके डाल सकते हैं। डीएपी वगैरह आप ज़्यादा मत डालिए फ्रेंड्स, सिर्फ एक पाँच छः छः दाने डाल दीजिए, उतना ही। और फ्रेंड्स इसको मैंने बताया कि जब भी आप फर्टिलाइज़र दोगे, कौन सा भी फर्टिलाइज़र दोगे, तब एक दिन या दो दिन पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। मतलब उस फर्टिलाइज़र से क्या होता है कि उनको पावर मिलती है, फर्टिलाइज़र जल्दी जल्दी वो पानी पानी से फर्टिलाइज़र एब्जॉर्ब कर सकते हैं, इसीलिए आप उसको ज़रा ज़्यादा पानी दीजिए। तो फ्रेंड्स हम नेक्स्ट बात करते हैं कि इसके लीव्स के बारे में। आप इसके लीव्स को बहुत अच्छे तरीके से ग्रीन या ग्रीनिश रखना चाहते हैं, शाइनिंग करना रखना चाहते हो, ख़राब नहीं होना चाहते हो, तो आप इसको हफ्ते में एक बार ज़रूर आप नीम ऑयल या कोई भी इंसेक्टिसाइड को स्प्रे कर सकते हैं, फंगीसाइड कौन सा भी स्प्रे कर सकते हैं। और एक महीने में एक बार या पंद्रह दिन में एक बार आप इप्सम सॉल्ट ज़रूर डालिए फ्रेंड्स। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा सारे प्लांट्स में जिस जिस भी प्लांट में आप इप्सम सॉल्ट डालते हो ना, वो प्लांट झूम उठता है फ्रेंड्स, बहुत अच्छी तरीके से उसकी ग्रोथ शुरू कर देता है। मैं मुझे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आया फ्रेंड्स इप्सम सॉल्ट का सारे प्लांट्स में। ये rose plant में भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है फ्रेंड। लीव्स बहुत अच्छे होते हैं और उसे लीव्स जो येलो लीव्स होते हैं ना फ्रेंड्स, वो लीव्स येलो नहीं होते, वो लीव्स येलो नहीं होती इप्सम सॉल्ट से, बिल्कुल भी नहीं गिरते, बर्ड्स भी नहीं गिरते। रोज़ के ज़्यादातर बर्ड्स नहीं गिरते, सब फूल। और इसके तो एक बार फूल होने या इस प्लांट को एक बार फूल होने शुरू हो गए, बहुत फूल होते फ्रेंड्स। अभी दो तीन एक पंद्रह दस दिन हो गए फूल नहीं हो रहे। मैंने अभी बनाना पील फर्टिलाइज़र डाल के बहुत दिन हुआ था, इसलिए दो तीन दिन में फल बनाना पील फर्टिलाइज़र फिर से डालने वाला हूँ। ये देखिए इसमें बर्ड्स वगैरह कितना ग्रोथ आया है, इसमें भी थोड़े थोड़े बर्ड्स आ रहे हैं देखिए, मतलब छोटे छोटे बर्ड्स में से ग्रोथ निकल रही है, ये देखिए। और इसको आप और एक बताऊं फ्रेंड्स कि इसकी आपको कटिंग ज़रूर करनी है। जब भी आप कटिंग नहीं करोगे तो आपका प्लांट ग्रो नहीं करेगा। अब जितनी ज़्यादा कटिंग करोगे उतनी ज़्यादा आपका प्लांट ग्रो करेगा। आपको एक एग्जांपल देता हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए आपको दिख रहा होगा, ये दिखा ये एक मिनट रुकिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा यहाँ पर लीव्स। इस लीव्स को क्या फ्रेंड्स आप पीछे एक बड रहता है फ्रेंड्स इधर, ये देखिए फ्रेंड्स इधर पीछे बड रहता है, आपको दिख रहा होगा। जैसे ही आप इस बड को मतलब लीव्स को, एक लीव्स को हटाओगे तो बड निकल आएगा, बड बड़ा होकर ग्रोथ करेगा। ये देखिए मैं इस लीव्स को निकाल सकता हूँ, ये देखिए ऐसे सिर्फ आपको खींचकर लीव्स निकाल देना है। तो यहाँ पर बड आया, आपको दिख रहा होगा शायद फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर एक बड है फ्रेंड्स, ये भी अब ग्रोथ होगा, ये देखिए। और जब भी आप इसमें फूल काटोगे नहीं और फूल वहीं पर झड़कर सीडलिंग्स वगैरह तैयार होंगे तो फ्रेंड्स आपका पौधा बहुत धीरे से ग्रोथ करेगा। आपके सीडलिंग्स को तैयार होने मत दीजिए फ्रेंड्स। और फूल जब भी फूल छुप सूख जाए या फूल हो जाए, खिल जाए तो आप जल्द से जल्द काट दीजिए, उससे भी ग्रोथ ज़्यादा बढ़ती है। तो फ्रेंड्स रोज़ की बहुत ज़्यादा caring टिप्स नहीं, इतने थे, मैं आपको बता दिया हूँ। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं आज वीडियो ख़त्म करता हूँ। तो मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फ्रेंड्स। और इसी के साथ मैं वीडियो यहीं पर स्टॉप करता हूँ। Thank you.